हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल swaad+ में। तो आज मैं लाई हूँ आप सभी के लिए एक अमेजिंग सी टी की रेसिपी। आप इसको टी नहीं अमृत कह सकती हैं, क्योंकि अगर आप इसको बरोबर सेवन में लाएंगी तो आपकी कई सारी बीमारियां चुटकियों में ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा सर दर्द हो रहा है या बदन दर्द हो रहा है तो आप एक कप फटाफट बनाकर पी लें तो बिल्कुल चुटकियों में आपकी सारी समस्या ख़त्म हो जाएगी, सर दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आपका ब्लड बहुत ज़्यादा डार्क हो गया है, गाढ़ा हो गया है, अगर आप इसको बराबर सेवन करती रहेंगी तो आपका जो ब्लड है बिल्कुल पतला हो जाएगा, आपका शरीर बिल्कुल फिट हो जाएगा और आपको ये वेट लॉस करने में भी मदद करेगा। तो चलिए फटाफट हम इसकी रेसिपी जान लेते हैं कैसे हमने इसको बनाया है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने गैस पे एक पतीला चढ़ा दिया है। तो इसमें डालेंगे हम पानी। तो मैं दो कप टी बना रही हूँ, तो उसी हिसाब से मैंने बड़े वाले कप से एक कप पानी डाल दिया है। आप अपने हिसाब से जितना भी आपको पीना है आप उसी हिसाब से पानी की क्वांटिटी घटा बढ़ा सकती हैं। तो पानी को हम बिल्कुल अच्छे से बॉइलिंग होने देंगे। तो ये देखिए पानी में अच्छे से बॉईल आ गया है। अब इसमें डालेंगे हम शुगर। तो आपको लगता होगा कि ये तो बहुत ही हेल्दी बना रही हैं, शुगर के लिए बना रही हैं, तो ये चीनी क्यों डाल रही हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, जिनको शुगर नहीं है या जो मीठा खाने से पीने से नहीं परहेज करते हैं वो मीठा इस समय डाल सकते हैं। तो इसीलिए मैंने आपको प्रॉपर वीडियो बना करके बताया है। जो शुगर पेशेंट है या जो लोग शुगर नहीं खाते हैं वो इस टाइम पे शुगर बिल्कुल ना डालें, सिर्फ पानी को बॉयल होने दें। साथ में हम डालेंगे दो पिंच नमक। तो ये सेंधा नमक है, क्योंकि सेंधा नमक जो होता है वो वेट लॉस करने में और हाई बीपी में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो आप जहाँ तक हो सेंधा नमक का ही यूज करें। अगर सेंधा नमक नहीं है तो आप सफ़ेद नमक भी यूज कर सकती हैं। अब दोनों चीज़ों को डाल करके करीब हमें तीन से चार मिनट इसको अच्छे से मीडियम फ्लेम पे बॉयल होने देना है। तो ये अच्छे से बॉयल हो रहा है। अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हमने लिया है चाय पत्ती। तो चाय पत्ती हमने लिया है इतना सारा, लेकिन हमें डालना है कितना, बिल्कुल थोड़ा सा, बिल्कुल वन फोर्थ चम्मच ही डालना है। जो नॉर्मल चम्मच होता है उसी चम्मच से, ये छोटी वाली साइज है चम्मच का, तो आप देख सकते हैं कि कितनी पत्ती हमने ली है। अब गैस को हमने बिल्कुल बंद कर दिया है। गैस हमें इस टाइम बिल्कुल नहीं जलाना है। तो पत्ती को डाल करके हमें इसको ढक देना है बिल्कुल तुरंत, ताकि इसका जो गैस है, जो गर्मपन है वो निकले ना। अब इसको हम ढक करके दो मिनट तक ऐसे छोड़ देंगे, तब तक हम और काम कर लेते हैं। अब हमें एक पीस नींबू चाहिए, तो नींबू को आप दो टुकड़ों में कर लीजिए, क्योंकि एक कप टी के लिए हमें आधा नींबू की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने दो कप टी बनाया है, उसके लिए मुझे एक पूरा नींबू लगेगा। इसको मैं दो टुकड़ों में काट लूँगी।
तो हम सभी जानते हैं कि नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाई जाती है, जो हमारे स्किन के लिए, हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, हमारी इम्यूनिटी को ये बढ़ाता है। जो हमारे शरीर में जमा हुआ ब्लड होता है उसको भी ये बिल्कुल फ़िल्टर कर देता है, पतला कर देता है। हाई कोलेस्ट्रॉल को भी ये बिल्कुल ख़त्म कर देता है, हाई बीपी को ये बिल्कुल नॉर्मल कर देता है, जो शुगर होता है उसको भी ये कंट्रोल में रखता है। तो हमें नींबू ज़रूर से लेना चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि हमारी जो टी है वो तैयार है कि नहीं, क्योंकि एक से डेढ़ मिनट हो गए इसको रखे। तो आप देख सकते हैं जो चाय पत्ती था उसने अपना कलर बिल्कुल छोड़ दिया था। मैंने गैस को बिल्कुल बंद कर दिया है। गैस को आपको चाय पत्ती डालने के बाद बिल्कुल भी नहीं चालू रखना है। तो अब हम क्या करेंगे, जो नींबू का पीस हमने काट के रखा है उसका हम जूस सीधे कप में निकालेंगे, जिस कप में हमें टी को पीना है। तो आप उसी बर्तन में निकालिए। अगर आप चाहें तो सीधे जो चाय छानने वाली छन्नी होती है, अगर आप हाथ से जूस निकाल रही हैं तो सीधे छन्नी में निकालिए, ताकि जूस जो है हमारा अच्छे से छन के कप में गिर जाए। तो हम क्या करेंगे, अब डायरेक्ट इसी कप में हम जो हमने चाय बनाकर रखी है उसको हम छान लेंगे। तो अगर आप शुगर पेशेंट हैं या किसी भी वजह से आप मीठा नहीं पीती हैं, शुगर नहीं लेती हैं या गुड़ नहीं लेती हैं, अगर तो आप गुड़ लेती हैं तो गुड़ जब हमने चीनी डाला था तो उसी समय आपको गुड़ भी डाल देना है। अगर आप गुड़ भी नहीं लेती हैं तो आप जैसे मैंने चाय बनाया था प्रॉपर ऐसे बनाइए, शुगर आप मत डालिए। जब आप इस तरीके से कप में चाय निकाल लें तो आप एक चम्मच शहद या विदाउट शहद के भी आप ले सकती हैं। यकीन मानिए अगर आपने एक बार इसको बना के पी लिया तो आपके ज़ुबान से इसका स्वाद बिल्कुल जाएगा ही नहीं, बिल्कुल बहुत ही अमेजिंग सा टेस्ट आता है। ये आपके हेल्थ को बिल्कुल सुधार के रख देगा, आपको वेट लॉस भी करवाएगा। साथ में ये आपको इतना ज़्यादा पसंद आएगा कि इसके आगे आपको दूध वाली चाय बिल्कुल फीकी लगने लगेगी। इसको पीने के बाद आप दूध वाली चाय कभी हाथ नहीं लगाएंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि ऐसी नई नई वीडियो रोज़ मेरे चैनल पे अपलोड होती रहती हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर भी कीजिए, क्योंकि हर किसी को हेल्थ की इश्यूज़ तो होती रहती है।